नमस्कार, मैं हिमांशु कुमार, आप देख रहे हैं Web Samachar. हमारे साथ हैं मुस्लिम महापंचायत के संयोजक मोहम्मद काशिफ यूनिस जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम एक बहुत महत्वपूर्ण मुद्दे पे बात करने जा रहे हैं। आपको पता होगा कि तुर्की में हजारों टन सोना मिला है और ये सिर्फ तुर्की देश की नहीं, पूरे विश्व की सुर्खी बन गई है, क्योंकि आप जानते हैं कि इकोनॉमिकली स्ट्रांग होना कितना महत्वपूर्ण है। हर कोई सुपर, सुपर पावर बनना चाहता है और उसके लिए सबसे ज़रूरी चीज़ जो है वो है इकोनॉमिकली स्ट्रेंथ होना, स्ट्रांग होना, माफ़ करिएगा। अमेरिका जो काफ़ी छोटा देश है, काफ़ी कम जनसंख्या है, लेकिन वो वर्ल्ड को लीड कर रहा है। तो इस तरीके से जो ये लगातार जो है सुर्खियां बनी हुई मीडिया में, तो कितना टन सोना मिला है, तुर्की को किस तरीके से फ़ायदा होगा, किस तरीके से इकोनॉमिकली फ़ायदा कर सकता है, इसके लिए हम जो है मोहम्मद काशिफ यूनिस से खास चर्चा करेंगे। मोहम्मद काशिफ जी, सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है आपका इस खास शो में। आ, बातें आ, आ रही हैं कि तुर्की में जो है हज़ारों टन सोना मिला है, क्या लगता है ये किस तरीके से तुर्की को मदद करने जा रहा है और क्या-क्या संभावनाएं हैं?
देखिए, तुर्की की जो व्यवस्था है, आर्थिक व्यवस्था जो है और इस टाइम जो पोजीशन है और तुर्की के प्रेसिडेंट अर्दोगन साहब के जो पॉलिटिकल एम्बिशंस हैं, उसका कहीं कोई सामंजस्य नहीं बैठ रहा था। अर्थव्यवस्था बहुत कमज़ोर थी, पॉलिटिकल एम्बिशंस बहुत ज़्यादा थे। उस पॉलिटिकल एम्बिशंस के बीच अब ये सोने की खान मिल गई। चलिए, गुड लक। गुड लक मैं अर्दोगन को नहीं बल्कि गुड लक मैं तुर्की की जनता को कहना चाहता हूँ। प्रजातंत्र है, प्रजातंत्र में बहुत ज़्यादा व्यक्तिवाद नहीं होना चाहिए। अभी सोने की खान मिलने से पहले जो वाकया हुआ था, वहाँ के एक म्यूज़ियम को, जो कभी चर्च था, फिर मस्जिद बना, फिर उसको म्यूज़ियम बनाया गया, फिर वापस अर्दोगन साहब ने उसे खुलवा के मस्जिद बना दिया था। कहा गया कि भाई इस्लाम की पहचान है, मैं समझता हूँ कि इस्लामिक साम्राज्यवाद की एक पहचान है वो, कि जब इस्तांबुल को ओटोमन एम्पायर ने फतह किया, उस वक्त की सो कॉल्ड जो क्रिश्चियन एम्पायर था, तो उसको चर्च से मस्जिद में बदल दिया गया था। बहुत ज़माने तक वो म्यूज़ियम रहा, उसकी मांग हो रही थी कि भाई इसको मस्जिद बना दिया जाए। अब एर्दोगन साहब के पास अपनी जनता को देने के लिए कुछ था नहीं, तो उन्होंने एक तुष्टिकरण कर दिया। अब किसी एक इमारत के मस्जिद बन जाने या ना बन जाने से तुर्की में इस्लाम को बढ़त या कोई ख़त्म तो होता नहीं है, वहाँ तो लाखों मस्जिद है, सारे मुसलमान ही। तो ये तुष्टिकरण है और ये धार्मिक तुष्टिकरण राजनीति में हमेशा से यूज़ होता रहा है।
अब उसके बीच में खान मिल गई है, तुर्की की अर्थव्यवस्था मजबूत होगी, मुबारक हो तुर्की के लोगों को। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि एर्दोगन साहब इससे क्या मैसेज देना चाहते हैं।
हम्म।
ये बात सही है कि तुर्की के आसपास का जो समंदर था, जिसको जब यूरोपियन कंट्रीज ने डिफीट दिया तुर्की को आज से सौ साल पहले, तो उनके समंदर पर से उनका राइट छीन लिया।
हम्म।
उसके लिए एर्दोगन साहब स्ट्रगल करते हैं, पॉलिटिकल राइट है उनका एक देश का कि उसके पास का जो समुंदर है उस पर उसका राइट हो, उस पर हम लोग समर्थन करते हैं।
हम्म।
भारत ने भी हमेशा उस पर एक न्यूट्रल स्टैंड लिया है, कभी तुर्की का उस मुद्दे पर विरोध नहीं किया। लेकिन अगर एर्दोगन साहब इस तरह के तुष्टिकरण का कल्चर जनता के माइंड में बैठाएंगे तो कल को एर्दोगन साहब रहे ना रहे, जो नेता आएगा अगर जनता का माइंड सेट हो जाएगा तो उसको भी मजबूरी में वही सारी हरकतें करनी पड़ेंगी।
हम्म। हम्म।
और फिर जिस तरह भारत में हमारे यहाँ चुनाव पे होता है कि जैसे ही चुनाव नजदीक आता है आतंकवादी हमला हो जाता है, वही सब होता रहेगा तुर्की में भी। जनता को बेवकूफ बनाने का खेल, धर्म के नाम पे खेल, विदेश वहां हमला कर देंगे, उस देश पे कर देंगे, ये कर देंगे, ये सब चीजें होने वाली हैं। सऊदी अरब से तुर्की लड़ता रहता है खामोखा। आप किसी मुद्दे पे लड़िए तो एक बात है, लेकिन अगर सऊदी अरब है तो अरब के का नेता तो कोई अरब है, इसमें क्या दिक्कत है आपको? सारा एसिमिलेशन तो नहीं हो सकता ना।
मतलब कह सकते हैं महत्वाकांक्षा का खेल है, हर किसी की अपनी महत्वाकांक्षा उसको पूरा करने के लिए, चाहे वो धार्मिक तुष्टिकरण हो या किसी तरह की तुष्टिकरण हो।
भाई
क्योंकि अगर आप देखेंगे धार्मिक तुष्टिकरण एक होता है धर्म के बेस पे, हिंदू या मुस्लिम, उसके बाद बैकवर्ड फॉरवर्ड। अगर आप देखें पाकिस्तान में सिया सुन्नी को लेकर के, अगर वाकई में ऐसा है तो फिर पाकिस्तान में क्यों नहीं मुस्लिम लोग मिले हुए हैं, या फिर बैकवर्ड फॉरवर्ड की लड़ाई क्यों हो जाती है? ये भी तो एक सवाल है ना। तुष्टिकरण अपनी महत्वाकांक्षा को पूरा करने के लीडर लोग करते हैं।
जब आप ये कहते हैं कि हम आपसे बेहतर हैं, तो या तो आपको मेरिट पे प्रूफ करना पड़ेगा, या आप अपने पॉलिटिकल मिलिट्री इकोनॉमिक माइट पे कहिएगा कि नहीं हम आपसे बेटर हैं क्योंकि हमारे पास ज़्यादा पैसा है, ज़्यादा ताकत है, हमारा देश ज़्यादा बड़ा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे अमेरिका कहता है we are better than everyone क्योंकि हम ज़्यादा ताकतवर हैं। तो तुर्की अगर अपने आप को महान साबित करना चाहता है तो बहुत कुछ है। ओटोमन एम्पायर का आर्किटेक्चर भी है, ओटोमन एम्पायर का साइंटिफिक डेवलपमेंट भी है उसके पास दिखाने के लिए, लेकिन वो लोगों को समझाने में समय लगेगा।
ये समझाना इजी है कि हमने फला हमले में उसको मार दिया, ये कर दिया, वो कर दिया, ठीक है ना। वो समझाते हैं, वो युवाओं के दिमाग में सेट करता है, उनको ये लगता है कि अरब वर्ल्ड में हम इससे रीच कर लेंगे। इस्लाम का एक जो तुष्टिकरण वाला पहलू है उसको दिला के, और अरब या ईरानियन लोगों के यूथ के माइंड में हम सेट कर लेंगे अपनी सुपीरियरिटी को, ठीक है ना। तो ये सब होने वाला नहीं है, दुनिया बदल गई ना बॉस, नेशन स्टेट का दौर है ना, साम्राज्यवाद खत्म हो गया ना। हाँ, अमेरिका का भी समाज साम्राज्यवाद जो है वो एक आर्थिक साम्राज्यवाद है ना, मिलिट्री साम्राज्यवाद नहीं चलता है ना। जब अफगानिस्तान जैसा कमजोर सा देश में मिलिट्री साम्राज्यवाद नहीं चला, आज अफगानिस्तान का जो खनिज है या पेट्रोलियम है वो अमेरिका के कब्जे में तो नहीं आ पाया ना, बगदाद में भी अमेरिका फंसा हुआ है, ठीक है। उस तरह का साम्राज्यवाद तो नहीं चल सकता है ना, जैसा ओटोमन एम्पायर में चलता था, जैसा ब्रिटिश एम्पायर में चलता था ना। दुनिया बदल गई ना, तो वो वाला सपना अगर आप अपने यूथ को दिखाओगे हमेशा, हमेशा उसी में उलझा रह जाएगा ना, उसकी अपेक्षा हमेशा वही रहेगी।
तो बर्बादी तय है,
आप उसको बता नहीं रहे हो कि दुनिया बदल गई, नहीं हो सकता है भाई, ये कैसे होगा? तो, तो लड़ाई झगड़े का घर आप पैदा कर दोगे ना। तो सोने की खान मिली है, ऐसी भी बहुत बड़ी खान नहीं है कि उससे भारत या सऊदी अरब इस तरह की बड़ी इकोनॉमी को तुर्की इकोनॉमिकली भी चैलेंज कर सके। अमेरिका ब्रिटेन तो बहुत आगे की चीज़ है। तो कहने का मतलब यह है कि खान मिली है और उस खान को अवेल करने में अभी दस साल का समय लग जाएगा उसको यूज़ करने में तुर्की को। तो ठीक है, उसका सही इस्तेमाल करिए। तुर्की की अर्थव्यवस्था अच्छी हुई है, अच्छी बात है, साइंटिफिक टेम्परामेंट को बढ़ाइए। कुछ तुर्की अपना कल्चरल प्रोपेगेंडा भी चलाता है सीरियल के थ्रू थ्रू, हम उसका बुरा नहीं मानते हैं, ठीक है। हमारा एक इतिहास है, हम दिखा रहे हैं, हम उर्दू में ट्रांसलेट करके दिखा रहे हैं, हिंदी में दिखा रहे हैं, इंग्लिश में दिखा रहे हैं, सब लोग दिखा सकता है। इंटेलेक्चुअल डिबेट में जाने में कोई दिक्कत नहीं है। हम देखेंगे, हम डिसाइड करेंगे कि हाँ आपका सीरियल अच्छा था कि नहीं, आपका इतिहास अच्छा था कि नहीं। लेकिन पॉलिटिकल माइंड से लोगों को लड़वाकर और खुद अपनी जनता को उसमें उलझाकर, एक तुष्टिकरण में उलझाकर, झूठे सपने में उलझाकर, चाहे वो नरेंद्र मोदी उलझाए चाहे एर्दोगन उलझाए, ये ठीक नहीं। और आपको मैं बताऊं कि एर्दोगन को सत्ता में लाने वाले सबसे बड़ी जो ताकत थी, जो उन्हीं के विचारधारा के थे, आज वो तुर्की छोड़कर अमेरिका में भागे हुए हैं, ठीक है ना। तो वो क्यों भागे, मैं नाम नहीं लेना चाहता हूँ, लेकिन वो क्यों भागे हुए हैं? अभी सत्ता पलट जो एर्दोगन का हो रहा था उसमें मिलिट्री जरूर थी, लेकिन कहीं ना कहीं उनके दोस्त का भी हाथ था। तुर्की का सबसे बड़ा मीडिया हाउस उनके दोस्त का था, जिसने प्रोपेगेंडा करके हेल्प करके एर्दोगन को सत्ता में बैठाया। लेकिन दो तीन साल के बाद ही दोनों में मतभेद हो गया। तो कहीं ना कहीं व्यक्तिगत भी तो बात आ रही है, सिर्फ विचारधारा
मैंने महत्वाकांक्षा शब्द का इस्तेमाल किया।
पॉलिटिक्स है ना, पॉलिटिक्स तो है, महत्वाकांक्षा तो एर्दोगन की है ना।
महत्वाकांक्षा को पूरा करना।
आखिर क्या बात है कि सब लोग जिस जो काम आडवाणी के साथ किया नरेंद्र मोदी ने, वो एर्दोगन ने भी अपने दोस्तों के साथ किया।
हम्म।
लोगों को पढ़ना चाहिए, जानना चाहिए। सिर्फ तुर्की
ये बात तो हर एक नेता पे लगभग महत्वाकांक्षा अगर बात करें तो ये हर एक नेता पे सेट कर जाती है। वो अपनी आ, कद, अपना कद बढ़ाने के लिए अपने साथियों के का कद जो है हमेशा छोटा करने की कोशिश करते हैं, चाहे वो नरेंद्र मोदी हो, चाहे वो आडवाणी हो, चाहे वो अटल बिहारी वाजपेयी हो।
और उसको धर्म के आड़ में छुपा लेते हैं ना, धर्म का पर्दा लगा के कर्टेल कर देते हैं, इस्लाम के नाम पे, हिंदुत्व के नाम पे, उसमें अपने आप को छुपा लेते हैं कि हम तो हिंदू हृदय सम्राट हैं, हम एर्दोगन इस्लाम के सम्राट हैं, हम बचा लेंगे, क्या कर लेंगे एर्दोगन।
हम्म। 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 हम्म।
म्यांमार में इतना कुछ हुआ, क्या हैसियत है म्यांमार के मिलिट्रीली पॉलिटिकली, क्या कर लिया एर्दोगन ने?
हम्म। हम्म।
फिलिस्तीन में इतना बड़ा चैलेंज है, क्या कर लेंगे उसमें एर्दोगन?
हम्म।
अगर एर्दोगन के पास सही इकोनॉमिक और मिलिट्री ताकत नहीं होगी तो जहां पे जेन्युइनली मुसलमानों पे जुल्म हो रहा है वहां पे भी वो कुछ नहीं कर सकते हैं सिवाय बयान देने के। और भारत में भी एक नेता ऐसे पैदा हो गए सिर्फ मुसलमानों के लिए बयान देते हैं। जब आप सर की सरकार नहीं होगी, आपका कोई माइट नहीं होगा, तो सिर्फ भाषण देने से तो किसी की मदद नहीं हो सकती है ना। खूब भाषण दिया एर्दोगन ने, तो क्या म्यांमार के मुसलमानों की स्थिति ठीक हो गई? आज भी वो दिल्ली की सड़कों पर भटक रहे हैं। कितने लोगों को तुर्की अपने यहाँ रख सकता है? रखोगे तब ना जब तुम्हारी आर्थिक हालत ठीक होगी, तभी तो शरणार्थी लाओगे। जितना तुर्की में नहीं रखा उससे ज़्यादा तो जर्मनी और जो है फ्रांस के अंदर मुस्लिम शरणार्थी रहते हैं। तो फैक्ट्स कुछ और हैं और तुष्टिकरण कुछ और है, बयानबाजी कुछ और है। तो जनता को इन चीज़ों को समझना पड़ेगा और धर्म के नाम पे बहुत ज़्यादा एग्रेसिव किसी को नहीं होना चाहिए। समझ बूझ से काम लीजिए, इसी में हमारा आम लोगों का फ़ायदा है। और कहीं किसी पे जुल्म होता है, चाहे धर्म के नाम पे कोई इस पे जुल्म करो, जात के नाम पे करे, जेंडर के नाम पे करे, उसके लिए खड़े होना है, वो एक अलग लड़ाई है। लेकिन धर्म के नाम पर मतभेद पैदा करना और इंटरनेशनली लोगों को आपस में लड़ाना या समाज के अंदर लड़ाना, लोकली लड़ाना, गली मोहल्ले में लड़ाना, चाहे वो जिस लेवल पे हो, उसका विरोध होना चाहिए। ये बात ठीक है कि एर्दोगन ने जो दूसरे यूरोपीय देशों ने सौ साल पहले एक पराधीनता, आर्थिक पराधीनता तुर्की में लाई, उसको से वो तुर्की को आज़ाद कराने की बात करते हैं, उस पर तुर्की की जनता ने समर्थन किया, कोई भी प्रजातांत्रिक मूल्य का आदमी समर्थन करेगा।
समर्थन करेगा।
लेकिन आप खुद एक साम्राज्य बन जाएं दूसरे साम्राज्यवाद को हटाने के नाम पे। आज 370 का विरोध क्यों है? कांग्रेस 370 को हटाने का विरोध क्यों करती है?
क्योंकि ठीक है कि बिहार और उत्तर प्रदेश के वोट से और यहाँ से किसी जीती हुई सीटों से यहाँ सीटें ज़्यादा आप प्रधानमंत्री बन सकते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि कश्मीर में रहने वाली या मेघालय जैसे छोटे राज्य में रहने वाले किसी भारतीय नागरिक की नागरिकता उत्तर प्रदेश के नागरिक से कम हो जाएगी, क्योंकि वहाँ अस्सी सीट है, वहाँ दो सीट है।
हम्म।
ये नहीं होना चाहिए। कहीं ना कहीं लॉन्ग टर्म में ये भारतीय प्रजातंत्र को और देश को कमज़ोर करेगा। सैद्धांतिक विरोध।
हम्म।
कश्मीर से 370 की धारा हट रही है तो कश्मीर के लोग तय करेंगे ना, कश्मीर की असेंबली तय करेगी, है ना?
हम्म। हम्म।
यही है ना केंद्र और राज्य का जो फेडरल स्ट्रक्चर है वो क्या है, यही है ना। तो हम ये नहीं कर सकते हैं कि उत्तर प्रदेश के लोगों ने या बिहार के लोगों ने डिसाइड कर लिया, हमारे पास पार्लियामेंट में ज़्यादा लोग हैं, हम कर देंगे, हम मेघालय के लिए कुछ भी डिसाइड कर देंगे, हम त्रिपुरा के लिए कुछ भी डिसाइड कर
हम्म। हाँ, डेमोक्रेसी में हर इंसान के पास जो अधिकार है, हर किसी का अधिकार है।
वही वही बात है कि किसी के पास माइट है, पावर है, ये है, इसका मतलब नहीं है कि वो कुछ भी डिसाइड कर देगा। या छत्तीसगढ़ में जो ट्राइबल्स के साथ होता है उस पर क्या विरोध है हम लोगों का?
हम्म।
भाई जंगल है तो जंगल में जो पहले रहता है उसका पहला राइट है, उसके बाद दूसरे लोग भी फायदा उठाए।
हम्म।
जमींदारी पे हमारा क्या व्यू था, क्या कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन था कि जो खेत को जोतता है उसको हम पहले प्रेफरेंस देंगे, जो उसके लिए जान देता है, ठंडा गर्मी बरसात, उसके अलावा भी लोग फायदा उठाएं, आप भी खेती करिए, आप साहब हैं आप भी करिए, लेकिन पहले उसको तो कुछ खेत मिले, यही ना भूमि सुधार था। तो इसी तरह जो लॉज बनाए जा रहे हैं अगर किसी स्टेट के लिए, तो उस स्टेट की असेंबली का सेटिस्फाई होना बहुत ज़रूरी है। अगर वो नहीं होगा तो देश में एक विरोध पैदा होगा, गैप पैदा होगा, जिसके लिए विरोध किया जा रहा है। और अगर आप सिर्फ राजनीति से जोड़ के देखोगे कि 370 हटाने से हमको यूपी में वोट मिल जाएगा, बिहार में वोट मिल जाएगा, यहाँ के लोग बड़ा अच्छा फील करने लगेंगे, तो इस तरह से तो कोई बड़ा नेता ऐसा नहीं कर सकता जिसके पास विजन हो, जो देश को समझता हो, आगे लेना जाना चाहता हो, वो नहीं कर सकता है। वो वही कर सकता है जो पाँच साल दस साल की अपनी सिर्फ सरकार देख रहा हो कि हम तो वोट लेके बिहार यूपी का चले जाएंगे और अपनी दस साल सत्ता बन लेंगे, हम प्रधानमंत्री जी दस साल रह लेंगे, बाकी आगे देश कहीं जाए उससे कोई मतलब नहीं।